मुझे एक किस्णा याद आता है आज दें सभापती जी मुझे किस्णा याद आता है 99 मार्फ लेकर एक बालत गमंड में गूम रहा था और दे सब को दिखाता था देखो कितने जादा मार्फ आए है तो लोग भी जब 99 सुनते थे तो स्थावाजी देते थे बहुत उसको हुसला बुलंद करते थे तो फिर उनके टीचर आये किस बात कि मिठाई बात रहे हो यह 100 में से 99 नहीं लाया यह तो 543 में से लाया है अब उस बालग बुद्धी को कौन समझाए कि तुमने फेल होने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है आधनिय सभापती जी इस देश ने लंबे अर्चे तक तुष्टी करण की राजवीती भी देखी इस देश ने लंबे अर्चे तक तुष्टी करण का गवर्णन्स का मोडल भी देखा देश ने पहली बार सेक्विलर्यम का एक पूरा हमने जो प्रयास किया और वो हमने तुष्टी करण नहीं संतुष्टी करण और संतुष्टी करण के विचार को ले करते हम चले हैं और जब हम संतुष्टी करण की बात करते हैं तो इसका मटलब है कि हर योजना का सेचिरेशन गवर्नेंस की आखरी व्यक्ति तक कुहतेने की हमारी जो संकल्पना है इसको परिपूर्ण करना और जब हम सेचिरेशन के सिध्धान को लेकर चलते हैं सबसेचिरेशन सच्चे अर्थ में सामाजी की न्याय होता है सेचिरेशन सच्चे अर्थ में सेक्यूलरिजम होता है और उसी को देश की जंताएं हमें तीसरी बार बिठा करके महर लगा दी है कि आधनिया सभापती जी बालक बुद्धी में ना बोलने का ठिकाना होता है और नहीं बालक बुद्धी में व्यवहार का कोई ठिकाना होता है और जब ये बालक बुद्धी पूरी तरह सभार हो जाती है तो सदन में भी किसी के गले पड़ जाते हैं ये बालक बुद्धी अपनी सीमा एक खो देती है तो सदन के अंदर बैट मिकर के आखे मारते हैं आखे मारते हैं इनकी सचाई आधनिय सभापती जी अब पुरा बेश समझ गया है आधनिय सभापती जी 2014 के उन दिनों को याद करेंगे तो हमारे धान में आएगा कि हमारे देश के लोगों ने उनका आतको विस्वा सोच चुका था देश निराशा की गर्त में डूप चुका था ऐसे समय दोहजार चुदा के पहले देश में जो सबसे बड़ा नुक्सान भुपता था जो सबसे बड़ी अमानत थोई थी वो था देश वास्यों का आत्म विस्वा सब्सक्राइब झाल झाल झाल